तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज हम लोग आए हैं धनवाद में जहां पे पांच किलोवाट का ऑफग्रीड सोलर सिस्टेम इस्टॉल होगा तो हम लोगे स्ट्रेक्चर जो है वह आ चुका है और यहां पे इस चत पे लगेगा पांच किलोवाट का सोलर पैनल जो की पंदरा सोलर पैनल रहेगा और इस्टॉलेशन का पूरा वीडियो तो आपको नहीं बना के दिखा पाएंगे क्योंकि जिससे हम केमरा करेंगे तो उसमें चार्ज बहुत ही कम है बैटरी कम होने के कारण पूरा कंप्लीट इस्टॉलेशन नहीं दिखा पाएंगे फिर भी म लाकिन को दबा दे ताकि मैं जो भी नहीं नहीं विडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए तो अभी जो है पैनल बगर उपर आएगा तो पैनल चलता है नीचे और यह जो सिस्टम लग रहा है यह धंबाद में नीरिसा में लग रहा है यह न सिस्टम नीचे की और चंतर हैं नीचे चाहरए के पैनल बगर है तो यह लग रहा है तो नीचे क्यों रहा रहा है तो वीडियो में बने रही है उपर आप वीडियो को लाश्ट तर वाच की देखते हैं आगे क्या क्या दिखा पते हैं प्रेट्रियल स्रिफ्टिंग हो रहा है उपर में और पैनल वगएर है यहां पर चार आ गिया है चार पैनल पैनल के डिटेल्स भी आपको बता देते हैं यह जो पैनल है 300 तीसो तीसो नहीं 335 वाट का एक सॉलर पैनल है इसका बीमपी जो है 39.9 पॉंट जीरो एंपियर है 8.60 जो है 46.15 है यहां पर आपको दीखता है आए यह सी 9.09 एंपियर तो पैनल जो यूटियल का है और यह पैनल 335 वाट का है और यह जो है टोटल 15 पैनल अभी हम लोग लाएंगे और 15 पैनल इस्टॉल करेंगे और 15 पैनल का कनेक्शन जो करेंगो अभी आपको हम दिखाएंगे कि कैसे करना है और 5 के भी है इन्वेटर है जो कि अलफा प्लास है और 96 वोल्ट में है तो उसी इन्वेटर का कनेक्शन के बारे में भी बताएंगे तो वीडियो पर बने रही हैंगा तो सबसे पहले हम लोग जो है सॉलर पैनल के स्ट्रक्चर को जो है इंस्टाल करेंगे तो ये सॉलर पैनल का राप्टर बगेर जो है अम लोगों ने लगा लिया लेग बगेर सारा कुछ लगा लिया है अब फटा फट से जल्दी जल्दी यहाँ पे काम भी खतम करना है और वापस जो है घर भी जाना है तो पांच किलो वाट का काम जो एक दिन में कम्पलीट करना इन पॉसिबल है और पॉसिबल भी दोनों ही है क्योंकि अगर आप काम लगन से करते हो तो कम्पलीट हो जागा तो फाइनली हमारा जो है इस्ट्रक्चर जो है रेडी हो चुका इस पर आप परलीन वगेरा लगा कि इसमें हम पैनल लगाएं और यहां से मैथन डेम जो है वो डेड़ से दो किलोमेटर का दूरी में है सायद क्योंकि गए नहीं हम लोग तो यहां पे अभी यह परलीन लग रहा है इस तरह से यहां पर परलीन लग जाएगा तो परलीन लगा लेने के बाद जो है फटा फट जल्दी जल्दी पैनल भी हम लोग जो है लगा रहे हैं और इसका नीचे जो है बेस को हम लोग अभी फिक्स नहीं कर रहे हैं पैनल बगर लगा लेते हैं उसके बाद फिक्स करेंगे तो अभी हम लोगों ने जो है तीन पैनल को लगा लिया है और जल्दी जल्दी करना है क्योंकि घर भी जाना है जमसतपूर से आएं धनबाद करिबन यहाँ पे दूरी 176-180 km कास पास पड़ता है और यह पैनल जो है बाकी इधर भी और लगेगा तो टोटल हमारे पास जो है 15 सोलर पैनल है और जितने भी स्ट्रक्चर सबको हम लोगों ने रेडी कर लिया फटा फट से जो है इसमें पैनल चड़ा लेते हैं तो और यह सिस्टम से जो है इनका लेब चलेगा लेब में जो भी इनका सिस्टम है वो सिस्टम इनका चलने वाला है तो फानली हमारे जितने भी सोलर पैनल से 15 सोलर पैनल वो हम लोगों ने लगा लिया है और इसका टाइटनेस बगरा जो है हम लोग बढ़ियां से कर दिया है अब सुबह के बच चुका है दस सारे कोई जो है breakfast कर रहे हैं अभी और रात को पहुंचे था हम लोग दो बजे वीडियो में पहले आपको बता दी है तो काफी मतलब ठकान सा एक महसूस हो रहा है काम जो है करने का मन नहीं कर रहा है फिर भी complete करके जो हम लोगों को जाना है यह finally हमारे जितने भी panel है सारा कुछ जो है वो tight वगरा हो चुका है और 15 panel जो है वो लग चुका है अब back side से कुछ इस तरह से दीख रहा है और अभी जितने panels का है connection हम लोगों ने कर दिये हैं तो inverter का connection भी हम लोग कर दिये हैं तो यहाँ पर total आपका 3 string बनाया है पांच-पा पैनल का पांच-पैनल का जो है सिरीज में connection किया है और हम लोगों ने एक DCDB यूज किया है जिसमें आपका 3 in 1 out है मतलग 3 string जो है 3 negative और 3 positive आपका उस DCDB में जाएगा और 3 हो जाके आपका वहाँ पर parallel होगा और एक output निकल के जाएगा आपका inverter में जो कि solar का cable रहेगा वह output जो connection है वह हो चुका है और उम्मीद करते हैं कि आपको भी समझ में आ चुका होगा कि solar का पैनल का connection कैसे किया है फाइब के भी alpha plus solar inverter का और इसका भी foundation जो है उसको भी फाशनर से fix करना है और इसका बाद उसको concrete मतलब ढलाई भी करना है नीचे base को जो है प्रोपर तरीका से व वारिंग किया हुआ कहीं भी आपको तार वार जो है लटका हुआ नहीं दिखेगा इस तरह से देख सकते हैं काम में जो है quality मैंटेन किया गया है और solar panel का जो है हमारा connection हो चुका है तो अभी हम लोग जो है इसको यहाँ पर हम लोग अभी DCD भी लगाएंगे और यह हमारा ज faisner को जो है हम लोग fix कर रहे हैं और इस तरह से एक आपको जो अभी faster मिलता है तो इसका kill को जैसे आप ठोकते हैं वज़िसे अंदर में जाकर यह fix हो जाता है इससे आपका एक मजबूत हो जबँता मजबूती हो जाता है हाव अगेर आने से उड़ता नहीं है है और भाई रात का प्रॉब्लम जो है एक तो नया जगा पे आये और हम लोगों जो है रास्ता नहीं मिल पा रहा था Miaoq कि नए जगा पे आये है तो खोजने में थोड़ा दिक्कद होता ही है तो इसतर से सारे जितने ले गए सब में आपको इसतर से फाश्टनर को है मार देना है तो एक जो है वो मीस हो गया टेपर हो गया Tho 쓰는 सबको टाइडवी कर देना है सब जितने वह आपका नड़ बोलडे सबको आपको टाइडनें टाइड भी कर देना तो फाइनल या हमारे स्लॉब्र पैनल का कनिंशन हो गया सब में Somerated भी मार दिये हैं ऐसाइड में थे स्वीकों याँ लिव। उन कि लगा को इसे हम आपको सैड पैनल का यहां पर पैनल को भी। है और इस साइड में आपको तीन जो दीख रहा है यह स्चेसे सदाव और ऑर समय होता अ discdV जास में आपक किनेक्शन होने वाला है तीनक्षन होगा थे जो ने are उसका connection होने वाला है और इस पर तीन फ्यूज लगा रहता है इस तरह से और इस पर SPD लगा रहता है यहां से output निकल के जाएगा यहां से और जाएगा inverter में तो भी आपको हम दिखाएंगे वीडियो पर बने रहिएगा और इस पर भी एक अर्थिंग दिया है और इधर से होते हुपे जो है उस साइड में inverter रूम है inverter रूम में चला जाएगा और यह cable जो है यह नीचे साया है एक output के लिए और एक input के लिए और एक जो है इसके अंदर से यह cable लिए inverter का अर्थिंग के लिए body अर्थिंग तो finally हमारा जो है wiring जो है complete हो चुका है और यह जो आपको देखने को मिलता है यह एक input और एक output आपको बता दिया तो input का connection हम लोग को करना है output का जो है सिर्फ cable हम लोग को छोड़ देना है सर अपना output जो है जहां भी लेना रहेगा वो सर अपने से ले लेंगे तो हमारा जो है wiring complete हो चुका है यहां से आप देख सकते हैं कैसे तार बगर को पार किया गया है और यहां पर अभी होल मारना है तीन क्योंकि उस रूम के अंदर जाना है केबल लेके और यूट पैटरी जो हम लोग यूज़ करने वाले है यूटियल का ही यूज़ करने वाले है तो आपका 8 बैटरी हो जाता है 96 श्यानवे भॉल्ट के लिए और आटो बैटरी का जो है आपका सीरीज में connection होने वाला है या grid input output का तो अभी जो हम लोग connection कर रहे हैं ये grid का input है मतलब इससे हमारा inverter को grid मिलेगा अगर इनके solar फेल हो जाता है तो उस condition में जो है हमारा grid काम आजागा solar फेल हो जाने से और जितने वे connection करना आपका inverter का back side में आपको जितने fuse देखने को मिलता सारे fuse को आपको आप करके connection करना है और लग्स बगेर आपको यूज कर लेना है इसमें पिन टाइब लग्स तो हम लोग उने जो है छे का लग लगा रहे हैं 6 का और यहां से जो है आउटपूट निकलेगा अब आउटपूट का क्यावल हम लोग connection कर रहे हैं आउटपूट का हम लोग inverter में connection कर दे रहे हैं और यहां से नीचे जो गया है मैं बॉक्स पर वहां पर connection नहीं करेंगे क्योंकि सरका पर्शनल एक लेब है उस लेब में वह यूज करने वाले हैं तो मैं बोड़ पर देंगे तो सारे विल्डिंग पर चला जागा लोड यह इनवेटर का इनवेटर पर ज्यादा लोड आ जाएगा तो अभी हम लोग लोड का केवल लगा रहे हैं जो कि इस इनवेटर से चलेगा तो आपको न्यूटल और आयन दोनों चीज केवल को ध्यान में रखते हुआ आपको यहां पर प्रोपर तरीका से टाइट कर देना लूज नहीं करना है हीट होता है और बैटरी का यह रेड और ब्लेक जो आपको केवल दिखा वो बैटरी का केवल है तो अभी हम लोग यह सोलर पैनल का केवल को लगा लेता है तो रात के समय सोलर पैनल का केवल को आइडेंटिफाई करने का एक तरीका है आप सोलर प तो हम लोगों ने identify कर लिये कि negative और positive कौन चा है और अभी हम लोग जो है solar panel का connection कर रहे हैं तो ये positive वाली cable को हम लोगों ने अभी लगा दिये है solar panel के ये positive cable है और इसके बाद जो है negative वाली को लगाएंगे तो solar का negative और positive दोनों यहाँ पर आपको लगा देना last में आप सारा कुछ inverter में जो है लिखा हुआ रहता है negative और positive कहां लगने वाला है तो हम लोगों ने negative positive लगा दिये हैं अब आते हैं dcdv में solar panel का जो dcdv से solar का connection ने किया हुआ था तो उसको भी अभी हम लोग टाइट कर लेता है और अभी time हो गया साड़े दस अमनों को घर भी जना है धनवाद से करीवन 180 आसपास 180 किलोमेटर का आसपास हमारा घर है वहां से अब तीनों फ्यूज का हम लोगा देते हैं तो हमारा solar का केबल यहां से लग चुका आव आते हैं हम लोग नीचे जहां पे इनका junction box है तो यहां से होते हुए ज जो वायर आपको दीख रहा है यह हम लोग इनवेटर के लिए लिया है इनपूट तो यह इनपूट वाली के बले तो इसको हम लोग जो नीचल और रायन दोनों को हम लोग को connection करना और यह green वाली जो है यह इनवेटर से आउटपूट निकला है मतलब लूड बगेरा जो भ change over है change over का डखकन जो हम लोग उने खोल दिये है अब इस पर negative और positive दोनों के बल को लगा देना है तो इसको बंद कर लेता है नहीं तो भाई बड़ी जोर का मारता है current अगर गलती से कहीं सट गया तो हो गया कल्यान तो यह जो है यह red वाली केवल है मतलब positive है तो यहाँ पे केवल को लगा देते हैं और उपर में हम लोग को जा के इसके बाद identify करना है कि inverter में जो हम लोग केवल लगा है negative और positive grid का वो सही है या नहीं है तो उपर चल के भी देखना है लाइन अनुटल दोनों को चेक कर लेना इसको हम लोग अभी यहां पर लगा देते हैं इसको टाइट कर देते हैं इसको चेक कर लेते हैं कि खीच के लूज तो नहीं है अब इधर नोटल इसको भी चेक कर लेते हैं ताकि कभी अगर सोलर फेल मार जाए अगर बारी सोरा कंटिनियूँ दो चार दिन तो उस कंडिशन में सोलर अगर काम नहीं कर रहा है तो हमारा गृट जो है वो काम कर जाए और हमारा सिस्टम चलता रहे ऑन रहे इसलिए गृट दे देते हैं औरृट देने से जो है आपका इन्वेटर का लाइब भी बढ़ जाता है तो दोनों केबल को ही जो हम लोगोंने टाइट कर दिया है इसके बाद हम लोग उपर चलेंगे इन्वेटर में तो उम्मीद करते हैं कि आपको solar panel का connection कैसे करना है और DCDV से कैसे आपको connection लाना समझ आगया होगा और अगर कुछ doubt है तो मेरा contact number mail ID आपको description में देखने को मिलता है डाइरेक्ट मेरे से आप contact भी कर सकते हैं और अगर आप solar system लगवाना चाहते हैं तब भी आपको आप जो है contact कर सकते हैं यह 5kb upgrade solar system install किया है 5kb solar inverter install किया है DCDV install किया है solar battery को भी जो है हम लोगों ने install किया है और इसको जो है हम लोगों में डकन बगएर सबको लगा देते हैं क्यूंकि यहां पर connection जो है वो हो चुका है अब on कर देते हैं तो on कर दी है या भी grid में है तो हम लोगों को जो है यहां से grid का connection लेना था तो grid का connection हम लोगों ने ले लिये है जो इसको इसको जितना भी स्क्रूव है सबको टाइट कर देते हैं आप इस बॉक्स को बंद कर देते हैं और यह कॉलेज में यह सिस्टम लग रहा है अब इसमें डीजी मोड और ग्रीड मोड दोनों आपको इस चैंजोबर में देखने को मिलता है और यह केबल था जो आउटपूट है और यहां पर अभी हम लोग चेक करते हैं न्यूटा लो लाइन कौन चा है तो दोनों को आपको चेक कर अगर चेंज करना होगा तो चेंज कर देंगे गलत लगा हुआ होगा तो एमसीबी को ना उठाएं, modern को आप ऐसे डाउन करके हि रखें इडेंटिफफाइ कर लिया हैं दोनों को जो है अल्टि पल्टी कर दे रहें, लगा दिया और रात का समय होने के कारेंट से यहां लाइट नहीं है तो लाइट नहीं होने के कारेंच आपको लाइटिंग एरिश्टर और अर्थिंग जो है उसका वीडियो नहीं बना पाएं तो अभी जो है इन्वेटर का dmcv बगर सबको टाउन करके रखेंगे तो इसको अम लोग कल मौर्निंग में जब संराइज होगा सूरा जुगेगा उस समय इसको हम लोग आन करके देखेंगे या आन करेंगे उस समय अभी इसको आन नहीं करेंगे सारे mcv बगरा को ऐसे डाउन करके छोड़ देना है और बैटरी बगरा सारा कुछ का तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जोरू बताइएगा तो फिर मिलते एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई जैहिन जैभारत तो यह इनवेटर का फ्रेंट साइड भी आपको हम दिखा देता है यूटियल अलफा प्लस फाइब के विए सॉलर इनवेटर ज जो कि 96 बोल्ट में आपको देखने को मिलता है और अभी यह सिस्टम को हम लोग बंद करके ही रखें मैं इसको कल सुबह में मॉर्निंग में ओन करेंगे और बेक साइड का जो है केबल वाली जो गाड है जिस गाड को हम लोग लगा देते हैं लगा दिया है तो फाइनल कनेक क्या लगता है तो अभी जो है चेक कर लेते हैं कितना टाइम हुआ तो अपना मोबाइल निकालते हैं और सारा कुछ जो है मैट्रियल बगर सारा समेट लिए और अभी टाइम हो रहा एक 22 अभी रात के 22 बज़ रहा है अभी हम लोग यहां से धन्वात से गर निकलेंगे तो फिर मिलता है एक नए वीडियो में तब तक लिए बाई